Jai shri Krishna. कैसे हैं आप सभी लोग? हम आशा करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपने अपनों का ध्यान रख रहे होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल Spiritual love222 में। हम ईश्वर से आप सभी के लिए प्रार्थना करते हैं कि आपकी जो भी विश है वो सारी विशेष पूरी हो जाए, आप जो चाहते हैं वो सब आपको मिले। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे ट्विन फ्लेम और कार्मिक रिश्ते कैसे होते हैं, हम कैसे पहचानें कि हमारा पर्सन या हमारे आसपास के लोग हमारे कार्मिक हैं या फिर Soulmate हैं। आप उनके नेचर से ये पहचान सकते हैं कि आपके जो आसपास हैं वो आपके कार्मिक हैं या Soulmate हैं, और जो आपके पर्सन हैं वो आपके Soulmate हैं या फिर आपके ट्विन फ्लेम हैं या फिर आपके कार्मिक हैं। डियर, आज हम आपको इस वीडियो में अपने रिश्ते को पहचानने के कुछ साइन बताने वाले हैं जिससे आप पहचान सकेंगे कि ये आपका कौन सा रिश्ता है। डियर, कुछ लोग अपने कार्मिक पर्सन को अपना ट्विन फ्लेम समझ लेते हैं, क्योंकि जो कार्मिक रिश्ते होते हैं वो भी हमारे पिछले जन्म के होते हैं, जो हमारे Soulmate होते हैं वो भी हमारे पिछले जन्म के होते हैं, और जो ट्विन फ्लेम होते हैं हमारे सोल का ही हिस्सा होता है जो ट्विन फ्लेम होते हैं। तो डियर देखिए, हम कार्मिक को भी देख करके बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं अपने कार्मिक की तरफ भी, क्योंकि उनसे भी हमारा पिछले जन्म का रिश्ता होता है। अभी भी जैसे आप नोटिस कर लीजिए कि आप कहीं घूमने जाते हैं तो आप हर किसी को तो देख कर के नहीं मुस्कुराते ना, कि जैसे कोई है आपके पास में खड़ा है तो आप उसे देख कर के हंस देते हो। जब आप उसे जानते हैं तभी आप उसे देख कर के हंसते हैं ना। तो इसी तरह से जब हमारा कोई कार्मिक भी होता है तो वो भी हमारा पिछले जन्म का ही रिश्ता होता है, तभी उससे हम अट्रैक्ट होते हैं। वो हमेशा हमें नीचा ही दिखाते हैं, हमें वो उल्टी सीधी बातें ही बोलते हैं। पहले तो शुरुआत में वो बहुत अच्छे से बात करते हैं, बहुत अच्छे से प्यार दिखाते हैं, आपकी छोटी सी छोटी बातों का ध्यान रखते हैं, आप उनसे कुछ बोलते हैं तो वो बहुत जल्दी उस काम को कर देते हैं। आप उनसे कुछ भी बोलते हैं वो आपकी बात मान लेते हैं। तो डियर, आप उनसे बहुत प्यार करने लगते हैं, आप उनसे बहुत ज़्यादा ही दिल से कनेक्ट हो जाते हैं। आपको ऐसा लगता है कि ये पर्सन आपको जितना समझता है उतना आपको कभी कोई नहीं समझता है। तो डियर, वो सिर्फ एक दिखावा होता है, क्योंकि उसे भी नहीं पता होता है कि वो आपका कार्मिक है, लेकिन वो आपके साथ धोखा ही करने आता है। आपको अट्रैक्शन तो महसूस होता है कार्मिक की तरफ भी, इसलिए क्योंकि आपका उससे कुछ कर्मा जुड़ा होता है, इसलिए आप उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं, उसकी मीठी मीठी बातों में आ जाते हैं। जो वो छोटे छोटे काम करता है ना आपके लिए, आप उससे देख करके बहुत खुश हो जाते हैं। तो आपको उसकी तरफ बहुत लगाव हो जाता है, आप उससे बहुत कनेक्ट हो जाते हैं और आप उससे अपना Soulmate समझ बैठते हैं। आप उसके साथ अपनी फ्यूचर प्लानिंग कर लेते हैं। आपको ऐसा लगता है कि उसके जैसा कोई पर्सन ही नहीं है। आप उसके साथ दिल से कनेक्ट हो जाते हैं। लेकिन जब वो आपको समझ लेता है, आपको जान लेता है, आपसे ऊब जाता है। जब एक तरफ से आप ये भी कह सकते हैं कि जब आपका कर्मा पूरा हो जाता है, जितना आपका उसके साथ हिसाब किताब बाकी होता है ना, जब वो ख़त्म हो जाता है तब वो आपको छोड़ देता है। उसे फिर धोखा कहते हैं कि उसने आपको धोखा दिया। वो आपको धोखा ही देने आता है, वो आपसे अपना हिसाब किताब बराबर करने ही आता है, क्योंकि वो आपका कार्मिक होता है। इसीलिए डियर, अगर आपका पिछले जन्म का कोई भी कर्मा है, आपको याद तो नहीं होता इस जन्म में, लेकिन पिछले जन्म का जो भी कर्मा होता है वो इस जन्म में आपसे हिसाब किताब बराबर ज़रूर करता है। वो आपसे मिलता है, आपसे पहले बहुत ज़्यादा लगाव बढ़ाता है, आपसे बहुत प्यार दिखाता है और आप उससे दिल से कनेक्ट हो जाते हैं, तब वो आपको छोड़ देता है। छोड़ देता है या छोड़ देती है, ये कार्मिक कोई भी हो सकता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि हमेशा लड़के ही धोखा देते हैं, लड़कियां भी धोखा देती हैं। तो डियर, ये कार्मिक कोई भी हो सकता है। और जो ट्विन फ्लेम होता है उसकी तरफ भी आपको बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन महसूस होता है। आप उसे देखते हैं, आप उसे देख करके खुश हो जाते हैं, लेकिन वो आपसे बात नहीं करता है। आपको पता नहीं क्यों, जैसे लगता है एक अनदेखी सी डोर है जो आपको खींच रही है, और वो आपसे कोई बात नहीं करता, वो आपकी तरफ देखता भी नहीं है, वो आपसे दूर भागता है, लेकिन आप उसे एक मिनट बात करने के लिए तड़पते हैं, आप उसे एक मिनट देखने के लिए तड़पते हैं। आपके अंदर पता नहीं क्यों ऐसी एक ऊर्जा आ जाती है जिससे आपको उसके लिए बहुत बेचैनी महसूस होने लगती है। आप उसे देख करके सुकून महसूस करते हैं। तो डियर, जो कार्मिक होते हैं उन्हें भी कुछ लोग देख करके बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन महसूस करते हैं, उनकी तरफ बहुत खिंचाव महसूस होता है। तो इसका मतलब ये नहीं होता है कि वो आपके ट्विन फ्लेम है, क्योंकि जो कार्मिक होता है वो आपको एक टाइम पे गालियाँ भी देने लगता है, आपको मारपीट भी करने लगता है आपके साथ, आपको कहीं भी उल्टा सीधा बोल देता है, आपकी इज्जत नहीं करता, आपकी बिल्कुल भी रिस्पेक्ट नहीं करता। लेकिन डियर, जो ट्विन फ्लेम होता है वो कभी आपको गलत नहीं बोलेगा, वो कभी भी आपको किसी की नज़रों में गिरने नहीं देगा, आपसे बात नहीं करेगा, लेकिन वो आपको बुरा भी नहीं बोलेगा, वो आपको गलत भी नहीं बोलेगा, आपकी रिस्पेक्ट भी करेगा। क्योंकि जो ट्विन फ्लेम होता है वो कभी भी आपको नीचा नहीं दिखाएगा, आपको किसी की नज़रों में ऐसा नहीं दिखाएगा कि आप उसकी नज़रों में गलत साबित हो जाएं, वो आपको गलत समझे।
वो आपसे बात नहीं करेगा, आपसे दूर भागेगा, लेकिन उसके दिल में आपके लिए रिस्पेक्ट बहुत होगी। वो आपको गलत कभी नहीं कहेगा, वो कभी आपको गालियाँ नहीं देगा, कभी आपके साथ जो गलत तरीके का व्यवहार है वो आपके साथ कभी नहीं करेगा। क्योंकि जो ट्विन फ्लेम में दो एनर्जी होती है, एक मस्कुलाइन एक फेमिनाइन। जैसे हमारे बॉडी पार्ट्स का राइट हिस्सा जो होता है वो मस्कुलाइन होता है और जो लेफ़्ट हिस्सा होता है वो फेमिनाइन होता है। तो डियर, जो हमारा ट्विन फ्लेम होता है तो वो जो आपसे दूर भागता है, आपकी तरफ देखता नहीं है, जो आपसे बात नहीं करता है, वो रनर होता है, वो मस्कुलाइन एनर्जी में होता है। और जो आप हो, आप बहुत इमोशनल होते हो। जो फेमिनाइन एनर्जी में होते हैं वो बहुत ज़्यादा ही इमोशनल होते हैं, बहुत ज़्यादा ही भावुक होते हैं। वो इतने भावुक होते हैं कि वो रो देते हैं, किसी की भी तकलीफ़ उनसे देखी नहीं जाती है, वो बात बात पे रो देते हैं, वो बहुत ज़्यादा ही भावुक होते हैं, वो कभी किसी की तकलीफ़ देख नहीं सकते। तो डियर, अगर आपके पर्सन आपको कभी कुछ गलत नहीं बोलते हैं, आपके साथ कभी कोई गलत व्यवहार नहीं करते हैं, आपको समझते हैं, हो सकता है कि आपके पर्सन आपसे बात ना करते हो, लेकिन वो आपको कभी कुछ बुरा ना बोलते हो, आपके बारे में कभी किसी से कुछ गलत ना कहते हो, आपके बारे में कभी किसी से कुछ बुरा ना बोलते हो। क्योंकि जो मस्कुलाइन होता है वो कार्मिक बर्डन में बहुत फंसा होता है, क्योंकि वो कभी मेडिटेशन नहीं करता, कभी वो चक्रा हीलिंग के बारे में नहीं सोचता है, कभी वो कुछ भी ऐसे मतलब कभी वो मेडिटेशन, अपने को हील करना, ये सब कभी कुछ नहीं करता है। तो इसलिए मस्कुलाइन एनर्जी हमेशा कार्मिक बर्डन मस्कुलाइन एनर्जी पे बहुत होता है। कुछ लोगों की मस्कुलाइन एनर्जी में जो होते हैं, जो आपके पर्सन है, अगर वो मस्कुलाइन है आपके, आपको लगता है वो ट्विन फ्लेम है। कुछ लोगों की जो फैमिली होती है वो उनकी कार्मिक होती है, वो उन्हें समझती नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपके पर्सन से अपनी ज़रूरतें पूरी कराना चाहती है। उन्हें इससे मतलब नहीं होता है कि उन्हें क्या तकलीफ़ हो रही है, उनकी भी कुछ खुशियाँ हैं, वो भी कुछ करना चाहते, वो भी कुछ पाना चाहते, उन्हें उससे कोई मतलब नहीं होता। उन्हें सिर्फ और सिर्फ आपके पर्सन से इतना मतलब होता है कि वो उनकी ज़रूरतें पूरी करे, वो उनके लिए जिए, वो उनके लिए ही सब कुछ करे। वो किससे खुश होता है, वो कैसे खुश होगा, इससे उन्हें कभी कोई मतलब नहीं होता है। लेकिन जब आप मेडिटेशन करते हैं, आप खुद को हील करते हैं और अपने मस्कुलाइन को हील करते हैं मेडिटेशन करके, पॉजिटिव वाइब्रेशन भेज के, आप उन्हें लव वाइब्रेशन भेज के हील करते हैं, तब आपके पर्सन का हार्ट चक्रा ओपन होता है। जो उनके सारे चक्रास ब्लॉक्ड होते हैं ना, वो हार्ट चक्रा ओपन हो जाता है। उन्हें आपके प्यार का एहसास होने लगता है, वो भी आपकी तरफ खींचने लगते हैं, उनको भी एक आपकी तरफ खिंचाव महसूस होने लगता है। पल पल पे आपकी याद आने लगती है, आपके प्यार की याद आने लगती है।
जितना ज़्यादा आप मेडिटेशन करते रहते हैं, जितना ज़्यादा आप खुद को हील करते हैं और अपने पर्सन को हील करते हैं, उतनी जल्दी बहुत लोगों के पर्सन वापस आ जाते हैं जो ट्विन फ्लेम एनर्जी में है। अगर आप बहुत ज़्यादा मेडिटेशन कर रहे हो और आपके पर्सन भी मेडिटेशन करने लगते हैं तो आपका यूनियन भी हो जाता है, आपका जो नो कांटेक्ट होता है वो रीयूनियन भी हो जाता है। और अगर आप दोनों ही मेडिटेशन करते हैं, बहुत ज़्यादा अपने आप को हील करते हैं, हायर सेल्फ से कनेक्ट होते हैं, तो डियर आपकी शादी भी हो जाती है आपके ट्विन फ्लेम से। जैसे शिव और शक्ति भी ट्विन फ्लेम है, डिवाइन फेमिनाइन जो हमारे हैं ट्विन फ्लेम एनर्जी में है, इन लोगों ने भी अपना यूनियन करने के लिए बहुत ज़्यादा ही मेडिटेशन किया है, बहुत ज़्यादा ही तप ध्यान साधना की है, तब इन लोगों का एक दूसरे से यूनियन हुआ है। तो डियर अगर आप अपने पर्सन से शादी करना चाहते हैं, अपने पर्सन के साथ जीना चाहते हैं, तो आप मेडिटेशन करिए, जितना ज़्यादा हो सके आप मेडिटेशन करिए और ख़ुद को पॉजिटिव रखिए। अगर आप खुद को हील करते हैं, पॉजिटिव रखते हैं, तो आपका आपके ट्विन फ्लेम से यूनियन हो सकता है। और जो कार्मिक होते हैं, अगर आप उनसे दूर होना चाहते हैं, कार्मिक लोगों से, एक कर्मा क्लींजिंग का मेडिटेशन है, आप उसे करिए। आप अपने कर्मा को ख़त्म करने के लिए, कर्मा क्लीन करने के लिए आप मेडिटेशन करिए। मेडिटेशन करने से कर्मा भी क्लीन होते हैं और हमारा ऑरा बहुत स्ट्रांग होता है, पॉजिटिव होता है। आपको ऐसे पता चलने लगेगा कि ये आपके ट्विन फ्लेम है कि आपके कार्मिक हैं। जब आपकी लाइफ में आपका ट्विन फ्लेम आता है, आपका मस्कुलाइन आता है, तो डियर वो जब आपकी लाइफ में आएगा तो आपसे बात नहीं करेगा ज़्यादा, हो सकता है, या हो सकता है कि कुछ टाइम आपका उससे कांटेक्ट रहे, आप उनसे बात करते रहें, मेल हो फिर फीमेल हो, कोई भी हो, मस्कुलाइन एक एनर्जी है, मेल में भी हो सकती है और फीमेल में भी हो सकती है। तो डियर जब आपकी उनसे बात होती होगी और फिर आपकी बात होना बंद हो जाती होगी, तो भी आपकी लाइफ में एक जैसे चमत्कार होने लगता है। आप मेडिटेशन से कनेक्ट हो जाते हैं, आप बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हो जाते हैं और आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा ऐसे काम होने लगते हैं जिनके बारे में आपने सोचा भी नहीं था। आपको लगता था कि ये काम आपके लिए नामुमकिन है। आप जो चाहते हैं, आप जो करना चाहते हैं उसमें आपको सक्सेस मिलने लगती है, आपके करियर में एक नई ग्रोथ हासिल होने लगती है, आप बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हो जाते हैं। तो आप समझ लीजिए कि आपकी लाइफ में आप जो पर्सन है वो आपका ट्विन फ्लेम है, आपकी ही एनर्जी है, आपका मस्कुलाइन है।
और अगर आपके पर्सन से आपकी लाइफ में नेगेटिविटी आ रही है, बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी आ रही है, आप पहले अपनी लाइफ में बहुत खुश रहते थे, जब से आप अपने पर्सन से कनेक्ट हुए कुछ दिन की खुशियाँ थी, जैसे कहते हैं ना चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात। तो डियर, अगर आपके पर्सन के साथ ऐसा ही हो रहा है कि पहले आपकी लाइफ में बहुत ठीक था, पहले आपकी लाइफ में सब कुछ ठीक था, जब आपके पर्सन आए तो कुछ दिन की खुशियाँ थी और फिर सब कुछ ख़त्म हो गया, आपके पर्सन के आने से आपका दिल दिमाग आपकी पढ़ाई में या फिर आपके काम में या फिर आपके बिजनेस में नहीं लग रहा है, आपको सिर्फ और सिर्फ निगेटिविटी महसूस हो रही है, आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, आपके सिर में दर्द बना रहता है, आपको अच्छा नहीं लगता, आपको गुस्सा आता है, बहुत चिड़चिड़ापन महसूस होता है, तो आप समझ लीजिए कि आपका पर्सन आपका कार्मिक है। और आप पॉजिटिव होने के लिए मेडिटेशन करिए, आप अपने ऑरा को क्लीन करने के लिए, आप अपनी नेगेटिविटी को क्लीन करने के लिए आप मेडिटेशन करिए, आपके लिए बहुत अच्छा होगा। और कुछ लोग अपने पर्सन को कैसे पहचाने कि उनके पर्सन उनके Soulmate हैं, तो डियर, जब आपके पर्सन आपकी लाइफ में आते हैं, Soulmate अगर आपके पर्सन है, तो वो भी आपको कभी कुछ गलत नहीं बोलेंगे। हाँ, थोड़ी-थोड़ी लड़ाइयाँ हो जाती हैं आपके और आपके पर्सन के बीच में, थोड़ी बहुत लड़ाइयाँ हो जाती होंगी, लेकिन आपका पर्सन अगर Soulmate है आपका, तो वो आपको मनाएगा और आप भी उन्हें मनाएंगे। ऐसा नहीं है कि वही आपको मनाएंगे, लेकिन उनसे कभी आपको नफ़रत नहीं होगी, उनसे कभी आपको नेगेटिविटी महसूस नहीं होगी, आपको उनसे बात करके पॉजिटिव ही फील होगा। आपको ऐसा लगेगा कि बात करके बहुत सुकून मिलता है, आपको बात करके उनसे बहुत अच्छा फील होगा और हमेशा वो आपके लिए अच्छा ही करने के बारे में सोचेंगे। वो आपको जो भी सलाह देंगे वो सही सलाह देंगे, कभी आपके बारे में कुछ बुरा नहीं सोचेंगे। जब वो आपकी लाइफ में आएंगे तो आपकी लाइफ में आपको जैसे अपने करियर में बहुत बदलाव दिखने लगेगा। आप जो मतलब पहले टेंशन में रहते थे किसी भी बात को लेकर, तो आपको ऐसा लगेगा कुछ टेंशन कम हो गई है, अब आपको इतनी टेंशन नहीं रहती है, आपकी लाइफ में बहुत पॉजिटिविटी महसूस होगी। तो डियर, अगर आपको ऐसा महसूस हो आपके पर्सन के आपकी लाइफ में आने से, तो आप समझ लीजिए कि आपके पर्सन आपके Soulmate हैं और हमेशा वो आपके लिए अच्छा ही करेंगे। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे जो Soulmate होते हैं उनका कुछ कार्मिक बर्डन होता है, जिसकी वजह से वो आपसे दूर हो जाते हैं, वो आपके साथ लाइफ पार्टनर बनकर नहीं रह पाते या आपके लिए लाइफ टाइम तक नहीं रह पाते हैं। तो डियर, अगर आपके पर्सन आपसे दूर हो जाते हैं तो भी वो आपसे उतना ही प्यार करते हैं, उतना ही आपको समझते हैं और फिर भी वो आपके बारे में कभी किसी से कुछ बुरा नहीं बोलेंगे आपसे दूर होने के बाद भी।
अगर आपके पर्सन आपसे दूर हो चुके हैं फिर भी वो आपसे प्यार करते हैं और आप भी उनसे प्यार करते हैं, किसी भी मजबूरी की वजह से दूर हो चुके हों, तो डियर आप समझ लीजिए कि वो आपके Soulmate हैं और वो आपको कुछ गलत नहीं बोलते हैं। और Soulmate ऐसे भी होते हैं कि फैमिली भी होती है Soulmate, जैसे हमारे भाई, हमारी बहन, फैमिली में जितने भी मेंबर होते हैं ये भी हमारे Soulmate होते हैं। जैसे हम बहुत ज़्यादा मेडिटेशन करते हैं, किसी के साथ बुरा नहीं करते, अपने कर्मों पे बहुत ध्यान देते हैं, तो जो हमारा नेक्स्ट बर्थ होता है उसमें हमारे Soulmate ही होते हैं जो हमें मिलते हैं, जो हमें बहुत समझते हैं और हमें स्पिरिचुअल जर्नी में सपोर्ट करते हैं। तो डियर, कभी-कभी हमारी फैमिली भी हमें Soulmate मिलती है। तो अगर जिनकी फैमिली जिन्हें बहुत समझती है, उनके फैमिली का कोई भी मेंबर उन्हें बहुत समझता है, कोई भी उन्हें बहुत समझता है, उन्हें बहुत सपोर्ट करते हैं और आपके लिए कुछ भी करते हैं और आपकी खुशी में खुश रहते हैं, तो आप समझ लीजिए कि वो आपके Soulmate हैं। कुछ लोगों की फैमिली भी होती है ऐसी जो कार्मिक होती है कि आप उनके लिए कितना भी कर दो लेकिन उनके लिए हमेशा कम ही होता है। अगर आप उनके लिए बहुत करते हो और कोई है ऐसा इंसान जो उनके लिए कुछ भी नहीं करता, लेकिन उनकी बड़ाई वो बहुत करते हैं और आपकी नहीं करते, उनको वो बहुत समझते हैं, उनके लिए वो कुछ भी कर देते हैं लेकिन आपके लिए नहीं करते, तो आप समझ लीजिए कि वो आपके कार्मिक हैं। कार्मिक हमारी फैमिली भी होते हैं, हमारे लाइफ पार्टनर भी होते हैं, हस्बैंड या वाइफ भी होते हैं और हमारे पर्सन भी होते हैं। और Soulmate भी ऐसे हमारे सब लोग होते हैं, जैसे फैमिली भी हो गई, फ्रेंड भी हो गए, इसी तरह से हमारे Soulmate भी बहुत लोग होते हैं। लेकिन जो हमारे ट्विन फ्लेम होते हैं वो हमारी एनर्जी का, हमारे सोल का ही हिस्सा होते हैं। तो डियर, आप हमेशा अपने पर्सन को पहचानने की कोशिश करिए और आप अपने कर्मा को क्लीन करने की कोशिश कीजिए मेडिटेशन करके। जितना ज़्यादा हो सके आप मेडिटेशन करिए, जितना ज़्यादा हो सके आप अपने पर्सन को लव वाइब्रेशन भेजिए। अगर वो आपके Soulmate है, आपके ट्विन फ्लेम है, आपको नहीं समझते, तो आप उन्हें लव वाइब्रेशन भेजिए और टेलीपैथी के माध्यम से कांटेक्ट करने की कोशिश करिए और आप हमेशा पॉजिटिव रहिए। जितना ज़्यादा आप मेडिटेशन करेंगे उतना ज़्यादा आप खुद को हील कर सकेंगे। जब आप खुद हील होंगे तो आप उतने ज़्यादा ही पॉजिटिव होंगे और उतने ज़्यादा ही आप खुश रहेंगे। आप अपना ध्यान रखिए और अपने अपनों का ध्यान रखिए। हम आशा करते हैं कि हमने आपको जितने भी साइन बताए हैं आप समझ पाए होंगे कि आपको कैसे पहचानना है कि आपके person soulmate है या कार्मिक है या फिर ट्विन फ्लेम है। आप किस जर्नी में हैं, कार्मिक या फिर ट्विन फ्लेम के साथ हैं या फिर आप Soulmate के साथ हैं। तो डियर, अगर आपसे ये साइन मैच होते हैं तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप किसके साथ हैं, Soulmate के साथ हैं या कार्मिक के साथ हैं या फिर ट्विन फ्लेम के साथ हैं।
अगर आप इस चैनल पे पहली बार हैं तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसा करके आप हमें मोटिवेट कर सकते हैं आगे और नए वीडियो बनाने के लिए। जय श्री कृष्णा।